हाय हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए maggi की दस रुपये वाली maggi की मज़ेदार सी टेस्टी और चटपटी ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ, जो आज से पहले आपने कभी ना खाई होगी और झटपट बनने वाली रेसिपी है। हम सादी maggi खा के बोर हो चुके हैं, सो ऐसी रेसिपी आप एक बार बना के खाइएगा तो आप रोज़ ही बना के खाएंगे। सबसे पहले हमने एक पैन लिया है और उसमें दो गिलास मैंने पानी डाला है। Then इसके बाद हमें स्वादानुसार नमक डालना है और ये पानी पहले हमें उबाल लेना है और आधा चम्मच तेल डालना है। अब ये सब हमारे आइटम डाल के हो चुके हैं। Then इसके बाद हमें ये पानी उबाल लेना है एक से दो मिनट के लिए। और आप देख रहे हैं हमारा पानी उबल चुका है। अब गैस हमें धीमी कर लेनी है। और इसके बाद ये मैंने दस रुपये वाला maggi का पैकेट लिया है, जो हर घर में होता है। ये हम एक पूरा maggi का पैकेट इस्तेमाल करने वाले हैं। अब ये maggi हम इस पानी में डाल देंगे। पूरा पैकेट हम इस्तेमाल करने वाले हैं। आप अपने हिसाब से एक या दो पैकेट डाल सकते हैं। अब ये maggi हम इस पानी में उबलने देंगे। उसके बाद हम कढ़ाई में दो चम्मच तेल लेंगे। Then chop किया हुआ पत्ता गोभी इसमें डालना है और पहले ये इस तेल में फ्राई कर लेंगे आधा मिनट के लिए। Then इसके बाद हमें ये कैप्सिकम डालना है चॉप किया हुआ। मैंने छोटे-छोटे इसके चॉप किए हैं। और फिर ये हमें एक मिनट तक के लिए दोनों फ्राई कर लेने हैं ताकि इसकी टेस्ट बहुत अच्छे से आ जाए। अब ये एक मिनट हो चुका है और ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब ये हम साइड में कर लेंगे ताकि हम आगे की रेसिपी कर पाएँ। ये मैंने फेंटा हुआ अंडा लिया है। ये अंडा हम इस ऑयल में डाल देंगे। आप देख पा रहे हैं बहुत अच्छी सी रेसिपी है। और ये अब सब मिला के हमें फिर से एक मिनट तक के लिए फ्राई करना है। जो हमने maggi उबालने के लिए रखी थी, अब maggi हमारी पक चुकी है और मैंने इस maggi को छलनी से छन लिया है। आप देख सकते हैं पानी इसका निकल चुका है और ड्राई ऐसे हमारी maggi तैयार हो चुकी है। अब ये maggi हम इस कढ़ाई में डाल लेंगे। जो हमने मसाला तैयार करा हुआ है उसमें हम डाल देंगे। आप देख रहे हो पूरे नॉन स्टिक ऐसी maggi हमारी तैयार हो चुकी है। एक चम्मच हमें इसमें सोया सॉस ऐड करना है। आपके टेस्ट अनुसार आप दो चम्मच भी ऐड कर सकते हैं। ये मैंने चाइनीज़ सॉल्ट लिया है, ये पूरा ऑप्शनल है। आपको चाइनीज़ जैसे टेस्ट चाहिए होगी तो आप ऐड कर सकते हैं, वरना नहीं करेगा तो भी चलेगा। और स्वादानुसार मैंने नमक लिया है, थोड़ा सा ही लिया है क्योंकि पहले भी हमने नमक डाला था। और आधा चम्मच मैंने रेड चिली पाउडर लिया है। ये मैंने रेडीमेड शेजवान चटनी ली है।
इसमें हम दो चम्मच शेजवान चटनी ऐड कर लेंगे। आप इसमें टोमेटो सॉस भी डाल सकते हैं खट्टेपन के लिए, पर ये आपके टेस्ट अनुसार होगा। हमारे सब आइटम डाल के हो चुके हैं। अब ये हम धीमी आंच पर इसे फ्राई कर देंगे। मुझे पता है कि आज से पहले इस प्रकार की maggi आपने कभी ना खाई होगी। एक बार खा के दीजिए, एक बार खा के देखिएगा, बहुत अच्छे से आपको टेस्ट आएगी। सो हर बार आप ऐसे ही maggi बनाकर खाएंगे। आपको रेसिपी अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। चलिए तो मिलते हैं अगले रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।